Hello everyone, good evening, good evening to all of you. जय श्री कृष्णा, जय श्री राधे राधे। सभी लोगों को आपका स्वागत है आपके चहीते सेशन में, यानी कि मैथ्स की पंचायत में, जिसमें आज हम जो है फिर से नई नए कॉन्सेप्ट को लेके जुड़ पड़े हैं और एक नई चीज़ दोबारे से हम एक नई चीज़ सीखने जा रहे हैं, जो कि आप अक्सर करा करते हैं, कहीं ना कहीं सवालों को तो यूज़ करते ही हैं, लेकिन उसमें एक नए तरीके से कैसे देखा जा सकता है उसको आज देखने वाले हैं। जैसे कि आपको पता है कि जो आज का दिन है वो इस सेशन का एपिसोड नंबर 12 यानी कि सेशन नंबर 12 है, और ये रहा आपके पिछले वाले सेशन का जवाब, यानी जिन लोगों ने भी उस रेशो वाले टॉपिक को अगर देखा होगा जो पिछला 11 नंबर जो वाला हुआ था, उसमें उनका जो आंसर आया था वो कितना आया था, फोर रेशो फाइव आया था। तो आप चेक कर सकते हैं कि आप में से कितने लोगों ने इसका करेक्ट आंसर बताया था फोर रेशो फाइव। उसी तरीके से अगर मैं आगे बढ़ूँ तो आपको दिखाई देगा कि ये बहुत प्यारे प्यारे आप लोगों के द्वारा कमेंट्स हैं जो अक्सर मैं आपके साथ लेकर आता हूं। तो ये रहे आप लोगों के जवाब। ये तो बहुत तुच्छ हैं, इसमें तो और भी अगर मैं डालने पे आऊँ तो मेरे पास दो तीन स्लाइड्स भी कम पड़ जाएंगे अगर मैं सारे के सारे कमेंट डालने की कोशिश करूँ तो। तो ये बहुत बहुत प्यार बनाने रखने के लिए, और इसी प्यार को आगे बनाते रखिए और सेशन को आगे भी प्रमोट करते चले जाइएगा, ठीक है। अगर अभी तक आपने जो है लाइक और शेयर नहीं करा है तो लाइक और शेयर भी कर दीजिए। आपका क्वेश्चन आपके सामने आने वाला है। तो क्या है आपके पास सवाल, देखो ये रहा। जो अगला टॉपिक आया है, यानी कि जो आज जो हम डिस्कशन करने जा रहे हैं वो किसके ऊपर डिस्कशन करेंगे, टाइम एंड वर्क के ऊपर। एक ऐसा टॉपिक जो अक्सर आप अपने पेपर्स में देखा करते हैं और उन सवालों को एक अलग नज़रिए से देखने का तरीका देखने जा रहे हैं, और वो सवाल क्या है आपके सामने, ये रहा। ये सवाल अगर मैं आपसे पूछूं तो आप इसका कैसे जवाब देंगे। देखो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे लिखा हुआ है कि ए बी सी किसी काम को 10, 12 और 15 दिनों में कंप्लीट कर देते हैं। तो आपसे पूछा गया कि अगर ये सभी के सभी मिलकर काम करने लग जाएं तो ये कितने दिनों में काम को खत्म कर डालेंगे, ये आपसे सवाल पूछा गया है। अगर मैं आपसे पूछूं कि भाई आप इस सवाल को सॉल्व करके बताओ, तो आप कुछ इसमें एलसीएम मेथड के जरिए सॉल्व करने की कोशिश करेंगे और आप कुछ ऐसे बता रहे होंगे। देखो यहाँ पे कुछ ऐसे बनाएंगे आप कि भाई ए कितने दिन में काम करता है, 10 दिन में, बी करता है 12 दिन में, सी काम करता है 15 दिन में, और इस तरीके से आप यहाँ पे कुछ एलसीएम लेके बात कर रहे होंगे। लेकिन ये बताने का तरीका हुआ पुराना, अब इससे कुछ और बेहतर भी हो सकता है क्या? हाँ सर, हो तो सकता है। वो तरीका क्या है एक बार बता दीजिए। तो वो तरीका बताता हूँ मैं आपके सामने, देखो कैसे होगा, यहाँ पे ध्यान से सुनो। अगर आप थोड़ा सा ध्यान से देखें तो आपको क्या क्या इन्फॉर्मेशन दे रखी है उसको थोड़ा सा मैं आपको बता दूं। ए करता है 10 दिन में, बी करता है 12 दिन में और सी करता है 15 दिन में। ये आपके पास इन्फॉर्मेशन है। तो किस तरीके से किया जाएगा, सबसे पहले आप क्या करेंगे, इन तीनों की जो है आपस में मल्टीप्लाई कर दीजिए, यानी ऊपर क्या लिखा जाएगा A B C. A B C बोले तो इन तीनों की मल्टीप्लाई करनी होगी ऊपर, और फिर आप नीचे क्या काम कर रहे होंगे, नीचे आपको करना है दो दो का पेयर बना देना है। दो दो का पेयर बनाएंगे, यानी सबसे पहले ए बी आएगा, फिर बी सी आएगा और फिर सी ए आएगा। यानी आप अगर ये वाला फॉर्मूला इस्तेमाल करते हैं तो आप डायरेक्ट आंसर निकाल सकते हैं बिना कोई एलसीएम निकाले, डायरेक्ट आपके पास आंसर आ सकता है। चलो चेक करते हैं, देखो कैसे आंसर आएगा। आपको क्या करना है, इन तीनों को मल्टीप्लीकेशन के तौर पे लिख दीजिए। तो 10 गुना 12 गुना में 15, ये आपने ऊपर लिख दिया। और नीचे क्या कर रहे होंगे आप, इन दोनों की दो दो करके पेयरिंग बनाते हुए मल्टीप्लाई करना और फिर ऐड करना। देखो जैसे यहाँ पे 10 और 12, इन 10 और 12 की मल्टीप्लाई करेंगे तो आपके पास कितना आंसर आ जाएगा सर, 120 आ जाएगा। 12 और 15 की मल्टीप्लाई करेंगे तो आपके पास कितना आंसर आ जाएगा सर, 180। और इसी तरीके से सी ए की मल्टीप्लाई करेंगे यानी 15 और 10 की मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आ जाएगा सर आपके पास, 150 आंसर आ जाएगा। मतलब करा क्या है मैंने, इसको मैं ए नाम दे रहा हूँ, इसको बी नाम दे रहा हूँ, इसको सी नाम दे रहा हूँ। तो पहले सबसे पहले मैंने ऊपर क्या करा, तीनों के आपस में मल्टीप्लाई करी, फिर मैंने ए बी की मल्टीप्लाई, बी सी की मल्टीप्लाई, सी ए की मल्टीप्लाई करी और नीचे सबको ऐड कर डाला। तो जैसे ही आप इसको सॉल्व करेंगे तो देखो आपके पास आंसर कितना आ रहा है, इन सब की मल्टीप्लीकेशन देखो कितना आएगा। ऊपर सबकी मल्टीप्लीकेशन करते हैं तो आपके पास आंसर आ जाएगा 1800, जबकि नीचे अगर मैं टोटलिंग करने पे आऊँ तो आपके पास कितना दिखाई देगा सर, यहाँ पे दिखाई देगा 450। तो 1800 को अगर मैं 450 से भाग कर दूंगा तो आंसर कितना आ जाएगा आपके पास, 4 आंसर आ जाएगा। यानी आप देख सकते हैं कि बिना किसी एलसीएम के, बिना किसी तरीके से आप इसको जो है तुरंत निकाल सकते हैं और इसका आंसर कितना आ सकता है, 4 आंसर आएगा। तो आपने क्या किया, आपने एक ये वाला फॉर्मूला इस्तेमाल करा। तो एक नया तरीका है एक सीखने का, आप एलसीएम लोग से बनाया करते हैं, लेकिन एलसीएम वाला भी बेहतर है, लेकिन उससे भी बेहतर एक और चीज़ हो सकती है, वो एक ये वाला सिंपल सा आपको कॉन्सेप्ट पता होना चाहिए। तो उम्मीद करता हूँ ये आपको समझ आया होगा। इसी तरीके से एक सवाल और भी है, एक सवाल और भी है, और इसको अगर आप बनाएंगे तो आपको देखो इसको भी एक नया नजरिए से देखने को मौका मिलेगा। ये सवाल पुराने वाले सवाल से कुछ ना कुछ मिलता जुलता है, लेकिन हूबहू एक जैसा नहीं है, थोड़ा थोड़ा मिलता हुआ दिखाई देगा। देखो कैसा है यहाँ पे, यहाँ देखो आपके पास क्या दिखाई दे रहा है, आपके पास लिखा है ए और बी, यहाँ पे लिखा है ए और बी किसी काम को कितने दिन में करते हैं, 20 दिन में करते हैं। बी और सी इसी काम को कितने दिन में करते हैं सर, 30 दिन में करते हैं। और सी और ए इसी काम को कितने दिन में करते हैं सर, 40 दिन में किया करते हैं। यानी अब की बारी ए बी सी का अलग अलग नहीं दिया, अब की बारी दोनों को कंबाइंड बताते चले गए हैं। यहाँ पे देखो उसने क्या बताया, ए बी किसी काम को कितने दिन में करते हैं सर, 20 दिन में। बी सी मिलकर कितने दिनों में काम करते हैं सर, यहाँ पे करते हैं 30 दिन में। और सी और ए मिलकर इसी काम को कितने दिन में करते हैं सर, 40 दिन में करते हैं। ये इन्फॉर्मेशन आपके पास है और आपसे पूछा गया है कि ए बी सी अगर तीनों मिल जाए तो ये कितने दिनों में काम को खत्म कर डालेंगे। इतना सिंपल सवाल, बहुत सिंपल सवाल आपसे पूछा गया है। तो इसका फॉर्मूला क्या होगा, इसका फॉर्मूला ये होगा, जो अभी मैंने आपको बताया था ना फॉर्मूला, ए बी सी अपॉन में A B plus B C plus C A, ये फॉर्मूला बताया था ना। हाँ सर बताया तो था। अब इसमें क्या डिफरेंस है, इसमें डिफरेंस ये दिखाई देगा कि पहले वाले सवाल में देखो यहाँ पे एक एक जना था, ए बी सी इंडिविजुअल तौर पे थे, अलग अलग थे, लेकिन यहाँ पे क्या हो रहा है सर, कंबाइंड होते हुए दिखाई दे रहे हैं, यानी दो दो जने दिखाई दे रहे हैं। तो अगर दो दो जने दिखाई देंगे तो इस वजह से यहाँ पे क्या करना पड़ेगा आपको, सिर्फ और सिर्फ दो से मल्टीप्लाई यहाँ पे करके लिख देना, यानी ऊपर जो भी आएगा नंबर उसको दो से इंटू और करना है और कुछ भी नहीं करना है। तो आप कैसे करेंगे, देखो इसका आंसर कैसे निकालेंगे। आपको क्या करना है, इस पूरे को नाम दे दीजिए क्या, ए नाम दे दीजिए, इस पूरे को नाम दे दीजिए कितना सर, बी नाम दे दीजिए, इस पूरे को नाम दे दीजिए क्या सर, सी नाम दे दीजिए। मतलब इसका पूरा नाम ए है, इसका पूरा नाम बी है, इसका नाम पूरा नाम सी हो गया। तो हमको क्या करना है, इन तीनों के आपस में मल्टीप्लाई करनी है। तो देखो क्या आएगा, दो इंटू में बीस गुना तीस गुना चालीस, बीस गुना तीस गुना में चालीस आएगा। फिर आप नीचे क्या करेंगे, आप नीचे करना पड़ेगा ये दो दो को पेयर बना के मल्टीप्लाई करना है। जैसे बीस और तीस की मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आएगा सर, छः सौ। इसी तरीके से तीस और चालीस की मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आएगा सर, बारह सौ। और इसी तरीके से अगर आप देखें तो ए और सी दोनों की मल्टीप्लाई करेंगे, यानी बीस और चालीस की मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आएगा, अस्सी आ जाएगा, वो आठ सौ आ जाएगा। कितना आ जाएगा, आठ सौ। बीस और चालीस की मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आ जाएगा, आठ सौ। फाइनली देख लो, फाइनली आपके पास आंसर कितना आ रहा है। तो आप देख रहे होंगे कि ऊपर आपके पास है दो चालीस, चालीस की मल्टीप्लाई तीस से करेंगे तो कितना आ जाएगा, बारह सौ, और बारह सौ की चालीस से मल्टीप्लाई करेंगे तो आपके पास कितना आ जाएगा, यहाँ पे कुल मिला के अड़तालीस हज़ार आ जाएगा। ऊपर जो आंसर आ रहा है वो कितना आ रहा है सर, अड़तालीस हज़ार आ रहा है। जबकि नीचे अगर मैं टोटल कर डालूं तो कितना आएगा, देखो छह सौ और बारह सौ कितना हो गया, अठारह सौ, अठारह सौ और आठ सौ कितना हो गया सर, छब्बीस सौ। यानी इन सबका टोटल कितना आ रहा है सर, छब्बीस सौ आ रहा है। तो देखो दो जीरो से तो दो जीरो कट गई, और कुछ कटता हुआ दिखाई दे रहा है कि हाँ सर कटता हुआ तो दिखाई दे रहा है, क्या दो से काट देंगे तो आपके पास आंसर कितना आएगा, दो सौ चालीस बटे में तेरह। कितना आंसर आ रहा है आपके पास, दो सौ चालीस बटे में तेरह आ रहा है। यानी कि इस वाले आंसर का जो जवाब आएगा वो कितना आएगा, दो सौ चालीस बटे में तेरह आएगा। तो ये आपने कॉन्सेप्ट सीखा मेरे साथ, जिसमें हमने टाइम एंड वर्क को लेके एक अच्छा सवाल जो अक्सर आपसे पूछा जाता है और अक्सर आप जो क्वेश्चंस को सॉल्व किया करते हैं वो आप करते हैं एलसीएम वाले मेथड से, लेकिन एक उसका दूसरा रूप मैंने आपके सामने रिप्रेजेंट करा है जिसमें आप इस तरीके से भी आप इन क्वेश्चनों को बनाया कर सकते हैं। बस दोनों में डिफरेंस देख लीजिएगा। इसमें जो था पिछले वाले सवाल में एबीसी अलग अलग तौर पे थे और इस वाले में जो है कंबाइंड कंबाइंड दे रखा है। दोनों में डिफरेंस क्या है, यहाँ पे एबीसी के साथ साथ बस इंटू टू और करना है, जबकि पिछले वाले में इंटू टू नहीं था। तो बस अगर आपने ये कॉन्सेप्ट सीख लिया है तो आप क्या करेंगे, इस वाले क्वेश्चन को होमवर्क के तौर पे बता रहे होंगे। सेम टू सेम जो अभी मैंने सवाल बताया है वैसा ही सेम टू सेम सवाल आपको दिखाई दे रहा है कि ए बी किसी काम को कितने दिन में करते हैं सर, दस दिन में, बी सी करते हैं पंद्रह दिन में, सी ए करते हैं बीस दिन में। यह इन्फॉर्मेशन आपको दे रखी है। आपसे पूछा गया कि ए बी सी अगर मिल जाएंगे तो ये कितने दिन में काम को कर डालेंगे। तो इस सवाल का जवाब देंगे आप मेरे को कमेंट सेक्शन में, इस वाले का जवाब दीजिएगा और सेशन को लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा और बहुत बहुत शुक्रिया जुड़ने के लिए। Thank you so much.